अस्सलाम वालेकुम students. Students, what is cracking? Cracking क्या चीज़ है? इसमें होता ये है कि हैवियर मॉलिक्यूल्स जो होते हैं, जो हैवियर पेट्रोल होता है, हैवी पेट्रोल, जो भारी पेट्रोल होता है, उसकी Cracking की जाती है, यानी उसको गर्म किया जाता है, उसकी डिकम्पोजिशन की जाती है, थर्मल डिकम्पोजिशन के ज़रिए उसको लाइटर मॉलिक्यूल्स में चेंज कर दिया जाता है। तो हेक्साडिकेन जिसके जिसके पेट्रोल जिस यानी कि पेट्रोल है ये, इस पेट्रोल के एक मॉलिक्यूल में जो है सोलह कार्बन एटम्स होते हैं, जो कि हैवियर मॉलिक्यूल होता है, जो कि पेट्रोल की परफॉर्मेंस अंजाम नहीं दे सकता गाड़ियों के अंदर। तो इसको गर्म करते हैं, इस हेक्साडिकन कहा जाता है। इस हेक्साडिकन को डिकम्पोजिशन की जाती है, थर्मल डिकम्पोजिशन की जाती है, इसको गर्म किया जाता है। जब गर्म करते हैं तो उससे ऑक्टेन हासिल होता है और ऑक्टीन। ये ऑक्टेन और ऑक्टीन भी एक किस्म का पेट्रोल है। ये नॉर्मल पेट्रोल जो हम गाड़ियों में यूज़ करते हैं, जो कार्बन के सोलह मॉलिक्यूल्स हैं, इनको डिवाइड करके आठ आठ मॉलिक्यूल्स में तब्दील कर दिया कर दिया जाता है, जिससे ये हल्के मॉलिक्यूल्स हो जाते हैं, लाइटर मॉलिक्यूल्स हो जाते हैं और ये पेट्रोल का, का काम अंजाम दे सकते हैं। तो Cracking का मकसद है का मकसद डिकम्पोजिशन करना, थर्मल डिकम्पोजिशन करना, हैवियर पेट्रोल को, भारी पेट्रोल को हल्के लाइटर पेट्रोल में कन्वर्ट करने का अमल Cracking कहलाता है। ओके स्टूडेंट्स, इसकी एक एग्जाम्पल हेक्साडिकेन है, जिसमें इसको गर्म करते हैं तो दो मॉलिक्यूल्स बनते हैं, एक ऑक्टेन और एक ऑक्टीन। ऑक्टेन जो है ये लाइटर होता है, हल्का होता है, क्योंकि इसमें कार्बन के आठ मॉलिक्यूल ही जाते हैं, यहाँ भी कार्बन के आठ मॉलिक्यूल ही जाते हैं। तो ये आठ आठ मॉलिक्यूल लाइटर पेट्रोल का काम अंजाम देते हैं, जो कि यूजेबल होते हैं, यूज़ हो सकते हैं। जबकि यहाँ पर हैवियर मॉलिक्यूल हेक्साडिकेन यूजेबल नहीं हो सकता, क्योंकि एक मॉलिक्यूल में, पेट्रोल के एक मॉलिक्यूल में सोलह कार्बन के एटम है, जो कि अपने परफॉर्मेंस नहीं अंजाम दे सकते। इसलिए Cracking की जाती है, इसको गर्म किया जाता है, डिकम्पोजिशन की जाती है। थर्मल डिकम्पोजिशन के जरिए दो लाइटर मॉलिक्यूल बनते हैं, ऑक्टेन और ऑक्टीन, और ये पेट्रोल का काम अंजाम दे सकते हैं। ओके, क्योंकि ये लाइटर मॉलिक्यूल हल्के मॉलिक्यूल से जाते हैं और गाड़ियों में यूज़ हो सकते हैं। इसकी दूसरी एग्जाम्पल होती है स्टूडेंट्स प्रोपेन। प्रोपेन को सात सौ से आठ सौ डिग्री सेंटीग्रेड तक ऑक्सीजन की हवा की गैर मौजूदगी में गर्म किया जाता है। इसे तीन सब्सटेंसेज हमको हासिल होती हैं, एक हासिल होती है प्रोपीन, इथीन और मीथेन। ओके, तो इस तरह से जो है ये जो है हमारे पास hydrogen gas is also formed and so cracking provides an important industrial source of hydrogen. इससे हाइड्रोजन अलग हो जाती है और पेट्रोल अलग से बन जाता है। तो ये जो अमल जो है पेट्रोल को बनाने, लाइटर मॉलिक्यूल में तब्दील करने का अमल के लिए जो इस तरीका इस्तेमाल किया जाता है, इसको Cracking कहा जाता है। Okay, so if students, if you want to see the good type of more videos, so kindly you have to search, you have to write in the YouTube search Fcc playlist class ten chemistry लिख दें आप, या तो Florence coaching centre playlist class ten chemistry, तो मेरी जितने भी वीडियोज़ हैं वो आप आराम से बासानी देख सकते हैं। So if you have a question, kindly you you can write in the comment box of your question and I will give the explanation answer to all the students. Okay, thank you very much. ये जो है चैप्टर नंबर सेवन है केमिस्ट्री क्लास टेन की बुक का, ओके, Organic Chemistry, उसका ये क्वेश्चन है। Thank you very much.